आप लोग संसदीय समितियों के बारे में सुनते रहते होंगे। याद रखिए क्या होता है कि हमारी संसद का बहुत सा काम ऐसा होता है जो इन्हीं समितियों के द्वारा निपटाया जाता है और यही समिति उन्हें निपटाती है एक तरह से। और अभी आपने देखा है कि कृषि नए तीन जो कृषि अधिनियम आए हुए हैं, इस पर आपका सरकार और किसानों के बीच किस तरह से विरोध हो रहा है और किसान किस तरह से अपना आंदोलन खड़ा कर रहे हैं। इसमें आपके मन में कई क्वेश्चंस आ रहे हैं। मैंने देखा कमेंट में कि कई लोग पूछ रहे हैं कि ये केवल पंजाब, हरियाणा या उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों या देश के कुछ हिस्सों में ही आंदोलन क्यों हो रहा है, सभी किसान इसमें भाग क्यों नहीं ले रहे हैं। तो मैं आप लोगों को याद दिला देता हूं कि बिहार के किसानों की स्थिति आप जानते हैं, मध्य प्रदेश के अधिकतर किसानों की स्थिति आप जानते हैं क्या है। कभी आप बुंदेलखंड में अगर गए हो तो वहां देखना आप लोग कि वहां खाने के लिए नहीं होता है उनके पास अच्छे से, वो किस लिए आंदोलन कर रहे हैं। उन्हें एमएसपी पर कभी वो लोग बेचते नहीं हैं। आपने देखा होगा कि बुंदेलखंड के अधिकतर किसान या अधिकतर अधिक जगह के किसान जो बिचौलिए होते हैं, एक तरह से व्यापारी होते हैं, उन्हीं को अपनी फसल देते हैं और उन्हीं से जब जरूरत पड़ती है तो उधार भी लेते हैं। वो सरकारी मंडियों में अपनी फसल कम ही लोग बेचते हैं, समझ रहे हैं आप लोग। तो उन्हें क्या फर्क पड़ता है इन कानूनों से। पंजाब हरियाणा के किसान आप सोचिए, वो किसान हैं, आपको देखने को मिलेगा कि उनके बच्चे वीआईपी स्कूलों में पढ़ते हैं, वो वीआईपी तरीके से रहते हैं। कई लोगों में देख रहा था कि कई लोग कमेंट में लिख रहे हैं कई जगह में सोशल मीडिया पर भी कि आईफोन चला रहे हैं, वो आंदोलन कर रहे हैं, पिज्जा बर्गर खा के आंदोलन कर रहे हैं। वो खा सकते हैं, याद रखिए वहाँ के किसानों की आप जैसी हालत नहीं है, एमपी के किसानों या बिहार के किसानों जैसी हालत नहीं है। तो ये मत कहिए कि वो नए कपड़े नहीं पहन सकते हैं या वीआईपी कार में नहीं घूम सकते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप खेती करते हैं और अच्छे से खेती करते हैं तो आप वीआईपी कार में घूम सकते हैं और एक अधिकारी से बेहतर आपकी ज़िंदगी हो सकती है। मान लीजिए आप अधिकारी हैं तो एक से डेढ़ लाख रुपए कमा लेंगे, लेकिन आप खेती करते हैं और आपने उसी के साथ कोई बिजनेस भी जोड़ रखा है तो आप समझिए कि साल में इनकम आपकी महीने में कितनी हो सकती है। ठीक है, तो ये किसानों का आंदोलन है। मुझे लगता है कि इसका अगर आप सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो विरोध भी करने का आपको कोई हक नहीं है, क्योंकि जो आप थाली में रोटी खाते हैं ना, उन्हीं के बदौलत आती है। और मैं देखता हूँ अधिकतर किसान ऐसे मिल जाएंगे कि उनका वो खेत में काम कर रहे होंगे, उनका बेटा आपकी रक्षा के लिए सीमा पर खड़ा हुआ होगा, पाकिस्तान की सीमा हो फिर चाइना की। इसलिए इसका विरोध करना मुझे लगता है कि कतई अच्छा नहीं है। और एक बात याद रखिए, मान लीजिए कि मुझे आपके लोगों के बारे में निर्णय लेना है तो आप लोगों की राय तो ले लेनी चाहिए।
सरकार को इससे पहले आप समझिए कि इनकी राय ले लेनी चाहिए थी, कानून तभी लाना चाहिए था। पहले आपने देखा है अध्यादेश के द्वारा इन्हें लाया गया, फिर देखा है कोई आप समझिए किसानों की सलाह नहीं ली गई है। और अध्यादेश मेरा कहने का मतलब है कि आर्टिकल 123 के तहत, यानी कि अनुच्छेद 103 के 123 के तहत आपके राष्ट्रपति साहब अध्यादेश लाते हैं जब इस तरह के कानून की कोई ज़रूरत होती है। और याद रखिए अधिनियम की तरह ही ये मजबूत होते हैं, उतना ही इनकी शक्ति होती है। बस आगे चल के इन्हें लोकसभा और राज्यसभा से पास करवाना होता है। और लोकसभा राज्यसभा में जब तक ये रहते हैं जब तक विधेयक कहलाते हैं, और जैसे ही राष्ट्रपति साहब की इस पर सहमति मिलती है ये अधिनियम बन जाते हैं। ठीक है, चलिए इस आर्टिकल के बारे में हम लोग बात करते हैं। पिछले मानसून सत्र में सत्र में संसद द्वारा पारित नए कृषि अधिनियमों ने सरकार और किसानों के बीच टकराव की एक गंभीर स्थिति पैदा कर दी है। हालांकि सरकार कथित तौर पर इन अधिनियमों में सुधार के लिए तैयार हो गई है, परंतु किसानों की मांग है कि इन अधिनियमों को निरस्त कर दिया जाए और यदि आवश्यक हो तो किसानों और अन्य हितधारकों के साथ चर्चा के बाद ही इसके लिए नए कानून बनाए जाएं। मैं आप लोगों से एक अच्छी सी बात बता रहा हूं, जब भी आपको किसी समस्या को समझना है तो उस समस्या की जगह या उस व्यक्ति की जगह अपने आप को रख के देख लिया करिएगा। अब आप में से अधिकतर लोग विरोध कर रहे होंगे क्योंकि अगर आप किसी पार्टी से जुड़े हुए हैं तो कभी उन किसानों की जगह अपने आप को रख के देखिए। ऐसी ठंड में वो वहाँ आंदोलन कर रहे हैं, कोई अपनी मर्जी से तो नहीं, मतलब खुशी से तो नहीं वहाँ ठहरा हुआ है। तो कम से कम हम हमदर्दी तो होनी चाहिए, वरना जी तो सबको ही रहा है। आप समझिए कि अठारह सौ सत्तावन में आपने देखा है सिंधिया भी जी रहे थे और उस समय रानी लक्ष्मीबाई भी जी रही थी, लेकिन इतिहास में उन्हें किस तरह से याद रखा है? आप में से अधिकतर लोगों ने इतिहास पढ़ा है मुझे लगता है, तो उसमें साफ साफ शब्दों में लिखा है, कोई स्पेशल बुक्स उठा के देखिए आप लोग, कि सिंधिया गद्दार था। क्या था? सिंधिया गद्दार था। और याद रखिए गद्दार शब्द तब तक रहेगा जब तक कि ये धरती रहेगी, जब तक मुझे लगता है कि हमारी ज़िंदगी रहेगी। समझ रहे हैं आप लोग, तभी तक इतिहास रहेगा। तो आने वाले दिनों में इस समय का भी इतिहास लिखा जाएगा कि जब किसान सड़कों पर थे तब कुछ लोग क्या बक रहे थे, क्या बोल रहे थे। इसी तरह मैंने देखा है महामारी के टाइम भी देखा है कि कुछ आपने देखा है कि एक बड़ी भयानक तस्वीर रही है, एक महिला रोड पर अपने बच्चे को जन्म देती है, उसके बाद फिर उठ के चलने लगती है। आप समझिए कि एक महिला का बच्चे को जन्म देना दूसरा जन्म होता है, कहते हैं महिला का। उसके दर्द को, शायद पीड़ा को उसकी कोई ना समझ पाया हो, क्योंकि वो हमारे परिवार के मेंबर नहीं है। तो मुझे लगता है कि तुम्हारे इंसान होने का कोई मतलब नहीं है। मान लीजिए आप 200 साल जी जाते हैं, क्या मतलब है इसका? मैं कहता हूं भगवान करे आप 500 साल जिए, लेकिन जब आपके अंदर इंसानियत नहीं है, मानवता नहीं है, तो क्या मतलब है? आप भटकते रहेंगे। एक दौड़ है, वही घोड़े जैसी दौड़ है कि चल रही है, चल रही है, कोई मतलब ही नहीं, मालूम ही नहीं है कहाँ पहुंच चुकी है।
संसद द्वारा पारित इन अधिनियमों को निरस्त किए जाने की मांग हाल के वर्षों में संसद में विधायी कार्यों के प्रबंधन में एक गंभीर चूक की तरफ संकेत करती है। विधायी कार्यों के प्रबंधन में हुई इन कमियों को अक्सर संसदीय समितियों को दरकिनार किए जाने और अध्यादेशों के प्रयोग में वृद्धि के रूप में देखा जा सकता है। और आप देखेंगे कि चूंकि संसद लोकतंत्र की प्रतीक है और ऐसे में संसदीय कार्यप्रणाली की गुणवत्ता में गिरावट की जांच करना और इसके प्रति लोगों के विश्वास को मजबूती प्रदान करना सरकार की जिम्मेदारी है। आप समझिए कि अगर लोकतंत्र पर या हमारे संविधान पर से किसी को भरोसा उठ गया अगर सभी को, तो देश में जो एकता, अखंडता, शांति बनी हुई है वो कभी भी भंग हो सकती है। आपने देखा होगा कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हम आज़ाद हुए तो कई राष्ट्रों द्वारा, कई देशों द्वारा कहा गया कि भारत के कई टुकड़े हो जाएंगे, और ये हकीकत थी क्योंकि पाँच सौ पैंसठ, चौंसठ, पैंसठ रियासतें थीं और सबके अपने अपने हित थे। सभी आप देखेंगे किसी की कोई भाषा है, कोई धर्म है। हमारे यहाँ हिंदू मिलेंगे, सिख मिलेंगे, बुद्ध, ईसाई, जैन सभी मिलेंगे, मुस्लिम, कई जातियों में बटे हुए हैं, फिर भी हम लोग एक हैं। क्यों एक हैं? क्योंकि हमें अभी भी अपने राष्ट्रध्वज, हमें अपने राष्ट्रगान, हमें अपने संविधान पर भरोसा है। हमें हो सकता है कि प्रधानमंत्री पर भरोसा ना हो, लेकिन हमें अपने संविधान पर भरोसा है। समझ रहे हैं आप लोग? और अभी कुछ समय में आपने देखा है कि संसद में किस तरह से आपके एक तरह से बिल पास करवाए जा रहे हैं। और इसी कृषि कानूनों को ले लीजिए आप लोग कि राज्यसभा में आपने देखा है कितना बवाल हुआ है, और आप समझिए कि किस तरह से वोटिंग करवाई गई है। तो याद रखिए, कोई भी काम कर रहे हैं तो सामने वाले को भरोसे में लेना जरूरी है। मुझे लगता है आपको अगर मेजॉरिटी भी है, यानी कि आपके पक्ष में बहुमत भी है, तब भी मुझे लगता है कि आपको सभी का ख्याल रखना जरूरी है। संसदीय समितियों की अगर पृष्ठभूमि की बात करें हम लोग, तो अपनी समितियों के माध्यम से विस्तृत जांच द्वारा कानूनों या फिर उसके कुछ हिस्सों में सुधार करने हेतु संसद की ऐतिहासिक रूप से एक प्राचीन प्रथा रही है। वास्तव में ब्रिटिश संसद में यह प्रणाली सोलहवीं शताब्दी से लागू है। कब से? सोलहवीं शताब्दी से। भारत में संसदीय जांच के इतिहास को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार से जोड़कर देखा जा सकता है। और याद रखिए, केंद्रीय विधानसभा जो कि ब्रिटिश भारत की संसद थी, ने तीन समितियां गठित की थी। कितनी? तीन समितियां गठित की थी। इसमें आप देखेंगे विधेयकों से संबंधित याचिकाओं पर समिति एक, स्थायी आदेशों के संशोधन पर चयन समिति और विधेयकों पर चयन समिति, ये उस समय तीन समितियां गठित की गई थी आपकी। इस प्रकार देखा जा सकता है कि औपनिवेशिक काल में भी संसद ने सरकार द्वारा सदन में लाए गए विधेयकों की संसदीय जांच की आवश्यकता और उपयोगिता को स्वीकार किया है। आप समझिए कि हम लोग उस समय आज़ाद नहीं थे, अंग्रेजों के एक तरह से गुलाम थे, फिर भी उन्होंने कम से कम समितियां बनाकर हमारे हितों का ख्याल तो रखा है, जितना भी रखा हो।
उस समय भी आपने, आपको कल ही परसों एक दिन पहले आपने देखा होगा, मैंने एक आंदोलनों की बात की है, किसान आंदोलन की। एक कोई नया आंदोलन नहीं है, आज़ादी के पहले भी आपने देखे किस तरह से आंदोलन हुए हैं। उस समय भी कुछ लोग आप सोचें इसी तरह की बात कर रहे थे और वो मर के चले गए, कोई याद नहीं रखे हुए। लेकिन उन किसान नेताओं को, उन किसान आंदोलनों को आज भी हम लोग याद रखते हैं। तो याद रखिए, हो सकता है कि आप वीआईपी ज़िंदगी जी रहे हैं, हो सकता है किसी के पास खाने के लिए बस उसकी, उसकी पूर्ति हो रही है। तो हो एक क्लियर नहीं है कि आपका इतिहास लिखा जाए, हो सकता है उसके कर्मों की वजह से उसका इतिहास लिखा जाए, आपका इतिहास ना लिखा जाए। मुझे लगता है ऐसा, अब आपका मालूम नहीं है कि हमें इतिहास को ध्यान रखते हुए, आने वाले समय को ध्यान में रखते हुए काम करना चाहिए, ना कि अपनी पूर्ति के लिए कुछ ही किसी भी हद तक जाना चाहिए। और याद रखिए, कहाँ शांति मिलती है। स्वतंत्र भारत की संसद ने विधेयकों के साथ साथ शासन के विभिन्न पहलुओं की जांच करने के लिए महत्वपूर्ण समितियों की एक विशाल तंत्र की स्थापना की है। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में विभाग संबंधी स्थायी समितियों के गठन से पहले भारतीय संसद द्वारा सरकार के महत्वपूर्ण विधायी प्रस्तावों की विस्तृत जांच हेतु चयन समितियों और संयुक्त चयन समितियों का गठन किया गया था। अब बार बार एक शब्द आ रहा है संसद, इसमें कौन-कौन शामिल होता है? आपका राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति साहब, ठीक है, ये शामिल होते हैं। आप सभी लोग जानते हैं लोकसभा सदस्यों को प्रत्यक्ष जनता चुनती है और जो राज्यसभा सदस्य होते हैं इन्हें कौन चुनता है? आपके जो एमएलए होते हैं, जिन्हें आप लोग विधायक कहते हैं, ठीक है। और राष्ट्रपति साहब के चुनाव की बात करें तो लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य इसमें भाग लेते हैं। एक शब्द यहाँ जुड़ा हुआ है निर्वाचित, ठीक है, मनोनीत सदस्य इसमें भाग नहीं लेते हैं। अगर हम बात करें संसदीय समितियों, समिति प्रणाली के महत्व की, तो इसमें देखेंगे अंतर मंत्रालयी समन्वय। इन समितियों को संबंधित मंत्रालयों, विभागों के अनुदान मांगों को देखने, उनसे जुड़े विधेयकों की जांच, उनकी वार्षिक रिपोर्ट और दीर्घकालिक योजनाओं पर विचार करने तथा संसद की रिपोर्ट करने का कार्य सौंपा जाता है। फिर आप देखेंगे विस्तृत जांच का साधन। आमतौर पर संसदीय समितियों की, की रिपोर्ट बहुत ही विस्तृत यानी कि विस्तार में होती है और शासन से संबंधित मामलों पर प्रमाणिक जानकारी प्रदान करती है। इन समितियों से संदर्भित विधेयक महत्वपूर्ण मूल्यवर्धन के साथ सदन में वापस आते हैं और स्थायी समितियों के अलावा संसद के सदनों द्वारा विशिष्ट विषयों की जांच और उनकी रिपोर्ट करने के लिए तदर्थ समितियों का गठन किया जाता है। इन समितियों को किसी विधेयक की का बारीकी से अध्ययन करने और सदन को वापसी वापस इसकी रिपोर्ट प्रस्तुत करने का कार्य सौंपा जाता है। और इसके अतिरिक्त इन समितियों को अपने कार्य के निर्वहन के दौरान विशेषज्ञ सलाह और सार्वजनिक राय प्राप्त करने का भी अधिकार है और हमारी सरकार को करना चाहिए था। और मुझे लगता है हम प्रधानमंत्री से ये उम्मीद भी नहीं कर सकते हैं। हमारे प्रधानमंत्री की छवि आप जानते हैं किस तरह से थी। मैं थी शब्द इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि मैंने लॉकडाउन के पहले तक मुझे भी लगता था कि हमारे प्रधानमंत्री साहब गरीबों के एक तरह से मसीहा हैं, लेकिन आपने एक बड़ा वक्तव्य सुना होगा उनका कि मेरी इच्छा है कि हवाई चप्पल पहनने वाला हवाई यात्रा करे। तो मुझे लगा कि हमारे प्रधानमंत्री, पहली बार मैं इस तरह के प्रधानमंत्री साहब को सुन रहा हूँ। देखिए, मैं कोई विरोध नहीं कर रहा हूँ, उनका है अपना करें, उनका काम है, लेकिन मुझे उस समय लगा, लेकिन मैंने देखा लॉकडाउन के टाइम की जनता किस तरह से त्राही मान त्राही हो रही है। और अच्छे, मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोलूँगा कि बाहर से लोगों को हवाई यात्रा के द्वारा वापस भारत नहीं लाना चाहिए था, वो भी हमारे भारतीय हैं, उन्हें भी लाना चाहिए था, लेकिन गरीब मजदूरों के लिए ट्रेन तो चलवा सकते थे, कोई अच्छी सुविधा तो दे सकते थे। आप में से आपके अधिकतर मंत्री घर में जाकर रामायण देख रहे थे, महाभारत देख रहे थे। तो आप समझिए कि मैं कहता हूं कि भगवान श्री राम भी होते इस समय तो वो भी घर में बैठ के रामायण ना देख रहे होते, इस तरह के कोई नाटक ना रच रहे होते। समझ रहे हैं आप लोग? आपकी सेवा करना आपका कर्तव्य है, लेकिन आपका दूर दूर तक अपना कर्तव्य नहीं निभाया है। समझ रहे हैं? ठीक है, उनका काम है वो करें, लेकिन बता रहा हूं। इसमें आप देखते रहते हैं कि लोक सेवा समिति भी सुनते हैं, नियम समिति भी, विशेष अधिकार समिति भी सुनते रहते हैं, तदर्थ समिति भी सुनते रहते हैं, यही है। अगर बात करें एक लघु संसद के रूप में कार्य की, तो ये समितियां दोनों सदनों के सदस्यों या सांसदों की छोटी इकाइयां होती हैं और ये सदस्य अलग-अलग राजनीतिक दलों से आते हैं और समितियां पूरे वर्ष कार्य करती हैं। इसमें अलग-अलग दलों से आने के हित ये हैं कि आप समझेंगे सभी के हितों को ध्यान में रखा जाएगा। आप समझिए अलग-अलग पार्टी को होंगी तो। इसके अलावा आप देखेंगे संसदीय समितियां लोक लोभावन मांगों को लेकर बाध्य नहीं होती हैं, जो आमतौर पर संसद के काम में बाधा उत्पन्न करती हैं। चूंकि समितियों की बैठक बंद दरवाजे के पीछे होती है और ऐसे में समितियों के सदस्य पार्टी व्हिप द्वारा बाध्य नहीं होते हैं। संसदीय समितियां बहस तथा चर्चा के लोकाचार पर कार्य करती हैं। व्हिप का मतलब होता है कि आप अपनी ही पार्टी के प्रति बाध्यकारी नहीं होते, ठीक है, एक तरह से। इसके अलावा आप देखेंगे समितियां सार्वजनिक चकाचौंध से दूर रहकर काम करती हैं और संसदीय कार्यवाही को संचालन करने वाले कोर, जो सदन के नए और युवा सदस्यों के लिए महत्वपूर्ण प्रशिक्षण संस्था है, की तुलना में अनौपचारिक बने रहते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? अब बात करते हैं संसदीय समिति प्रणाली का सीमांकन। तो इसमें आप देखेंगे संसदीय समिति प्रणाली की अनदेखी पीआरएस लेजिस्लेटिव रिसर्च के आंकड़ों के अनुसार चौदहवीं लोकसभा में साठ प्रतिशत, पंद्रहवीं लोकसभा में इकहत्तर प्रतिशत और विधेयक संबंधित डीआरएस सीएस को संदर्भित थे, जबकि सोलहवीं अगर लोकसभा में आप देखें तो ऐसे विधेयकों का अनुपात घटकर सत्ताईस प्रतिशत हो गया है। डीआरएससी के अलावा सदनों की संयुक्त संसदीय समितियों और चयन समितियों को संदर्भित विधेयकों की संख्या भी नगण्य रही है। एक तरह से आप समझ सकते हैं कि पहले जिन जो भी फैसले होते थे उन पर बहुत विस्तार से बात की जाती थी, बहुत ध्यान दिया जाता था। लेकिन आप देखेंगे कि बहुमत की जब सरकार होती है एक तो एक तरह से बहुमत अच्छा है और एक तरह से बुरा भी है। बहुमत की सरकार होती है तो ध्यान में नहीं रखा जाता है। जैसे आपके पास लोकसभा और राज्यसभा में बहुमत है तो आप कोई भी विरोध में हो, इससे मतलब नहीं है वो अच्छा कानून है या नहीं है, उसे आप आराम से पास करवा सकते हैं, ये भी देखा जाता है, ठीक है। और किसी के हितों की कोई यहाँ गुंजाइश भी नहीं होती देखने की। फिर आप देखेंगे संयुक्त संसदीय समिति को भेजा गया आखिरी विधेयक भूमि अधिग्रहण, पुनर्वास और पुनर्स्थापन में उचित मुआवजा और पारदर्शिता का अधिकार दूसरा संशोधन विधेयक 2015 था। आप समझिए कि 2015 का आखिरी था, उसके बाद ना के बराबर भेजे गए हैं। इसमें अगर बात करें अध्यक्ष और स्पीकर की भूमिका की, तो किसी विधेयक को समितियों के पास भेजने का अधिकार सदन के स्पीकर या अध्यक्ष के विवेक पर निर्भर रहता है। लोकसभा अध्यक्ष आप जानते हैं ना, उसी की बात कर रहा हूं। सदन के नियमों के अनुसार महत्वपूर्ण विधेयकों को विस्तृत समीक्षा के लिए समितियों के समक्ष प्रस्तुत किया जाना चाहिए। हालांकि कई बार आप देखेंगे स्पीकर हो फिर अध्यक्ष द्वारा अपने विवेक का प्रयोग करते हुए कुछ महत्वपूर्ण विधेयकों जिनका समाज पर गंभीर प्रभाव हो सकता है को भी समिति के लिए संदर्भित नहीं किया जाता है। एक तरह से अब तानाशाही की बात की जा रही है। आप समझिए कि आपके ऊपर इच्छा है, आप पढ़ें या ना पढ़ें, तो इसमें से अधिकतर बार क्या देखा जाता है कि नहीं पढ़ते हैं। तो यही हमारे अध्यक्ष साहब करते हैं कि उनके विवेक पर यानी कि उनकी इच्छा पर है कि इन समितियों को इन्हें भेजा जाए या ना भेजा जाए, तो इनमें से अधिकतर को वो नहीं भेजते हैं, फिर चाहे वो कितना भी गंभीर कोई भी मुद्दा हो, ठीक है। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं कि कृषि विधेयक अध्यादेशों के माध्यम से अधिनियमित भी किया गया है और इनके बारे में भी कोई ज़्यादा मतलब एक तरह से आप सोचिए कि सलाह नहीं ली गई किसी की, और इन्हें एक स्थायी स्थायी समिति को भेज भेजे बिना ही तीन दिनों के अंदर लोकसभा से पारित कर दिया है। मतलब इस पर कोई ज़्यादा चर्चा नहीं की गई है, सभी के पक्षों को नहीं जाना गया है। उसी का परिणाम आप देख रहे हैं कि अभी आंदोलन के रूप में बदला हुआ है। एक समय आपने देखा होगा कि अंग्रेजों की फूट करो फूट डालो राजनीति चलती थी, उसी तरह आपने देखा है अधिकतर किसानों के साथ हमारे जो कृषि मंत्री साहब हैं वो बयानबाजी कर रहे हैं कि हमारे साथ हैं ये किसान। आप समझिए कि जो एमएसपी पर बात कर रहे हैं कि इसे मतलब कानून, मतलब एक कानून बना देना चाहिए कि आपका एमएसपी से नीचे कोई नहीं लेगा, कुछ भी नहीं लेगा, चाहे फिर व्यापारी हो फिर चाहे सरकारी मंडी हो। क्या ये गलत है? मैं बता रहा हूं कि इसमें कई फायदे भी हैं लेकिन कई नुकसान भी हैं, तो आपको दोनों पक्षों को देखना होगा, ना कि एक पक्ष को। इसमें आगे की राय क्या हो सकती है, इसे भी देख लीजिए। संसद संसदीय समिति प्रणाली को पुनर्जीवित करना, यानी कि उन्हें दोबारा एक तरह से जीवन देना, दोबारा चर्चा में भेजना, संसद को व्यापक जनभागी भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए अपनी समिति प्रणाली को मजबूत करने पर विशेष ध्यान देना चाहिए और ब्रिटिश संसद की तरह ही भारतीय संसद को भी इस बात पर विशेष जोर देना चाहिए कि प्रत्येक विधेयक पर एक समिति द्वारा अपने व्यापक विचार विमर्श किया जाए। याद रखिए, कोई भी नियम बन रहा है, कानून बन रहा है, विधेयक आ रहा है, तो कम से कम उस पर चर्चा तो विस्तार से होनी चाहिए और एक समय के लिए नहीं रहता है। आप सोचें कि एक दिन के लिए ये कानून बनाए जा रहे हैं। एक कानून क्या है कि हमारे देश की आप समझिए कि तस्वीर एक तरह से साफ करेंगे, किसानों की हालत बदलेंगे, तो उसके बारे में बड़े विस्तार से बात होनी चाहिए। समझ रहे हैं आप लोग? और इसमें देखेंगे नियमों में संशोधन और उत्तरदायित्व, अध्यक्ष और स्पीकर द्वारा पूरी सत्यनिष्ठा के साथ अपने उत्तरदायित्वों का निर्वहन के अलावा लोकसभा और राज्यसभा दोनों में प्रक्रिया के नियमों में संशोधन किए जाने की आवश्यकता है, ताकि आप सभी महत्वपूर्ण विधेयकों को डी आर एस सी एस को संदर्भित करने का प्रबंधन प्रबंधन किया जा सके। नई समितियों की स्थापना की भी बात की जा रही है। अर्थव्यवस्था और तकनीकी के क्षेत्र में प्रगति के साथ साथ इससे जुड़े मामलों की जटिलता में वृद्धि को देखते हुए नई संसदीय समितियों की स्थापना की आवश्यकता है। उदाहरण के लिए आप लिख सकते हैं संघ सूची, समवर्ती सूची और राज्य सूची में अतिव्यापी सभी मामलों का विश्लेषण करने के लिए संघीय मुद्दों पर एक स्थायी समिति होनी चाहिए। इसमें क्या रहता है कि संघ सूची के जो विषय रहते हैं इस पर केंद्र सरकार कानून बनाती है और राज्य सूची के विषय पर राज्य सरकार कानून बनाती है। लेकिन जो समवर्ती सूची होती है इस पर दोनों कानून बना सकती है। लेकिन अगर दोनों में टकराव है तो आप समझिए कि केंद्र का सरकार का कानून प्रभावी रहेगा इस पर। संसद में प्रस्तुत किए जाने से पहले संवैधानिक संशोधन विधेयकों की जांच हेतु संविधान से जुड़े मामलों की एक स्थायी समिति की स्थापना होनी चाहिए। ये हाल है। लास्ट में क्या कह सकते हैं आप लोग कि संसद की प्राथमिक भूमिका विवेचना, चर्चा और पुनर्विचार करना है, जो कि किसी भी लोकतांत्रिक संस्था की पहचान है। हालांकि संसद में विचार विमर्श के लिए प्रस्तुत मामले बहुत ही जटिल होते हैं, जिसके कारण सदस्यों को इन्हें बेहतर तरीके से समझने के लिए तकनीकी सहायता की आवश्यकता पड़ती है। एक बात आप लोग देखिए, आज लोकतंत्र सूचकांक आता है आपके, इसमें आप देखते होंगे हम लोग नीचे से टॉप कर रहे हैं, समझ रहे हैं आप लोग, ऊपर से अच्छी स्थिति में नहीं हम लोग, नीचे से अच्छी स्थिति में हम लोग। एक समय आप देखते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस की बात कर रहा हूं मैं, जब आज़ादी मिली हमें, तो उस समय आप सोचिए कि सरदार वल्लभ भाई पटेल, फिर चाहे आपके भीमराव अंबेडकर साहब हो, पंडित जवाहरलाल नेहरू, इनकी विचारधारा एक नहीं थी। कई ऐसे मुद्दे थे पर जब जिन पर इनका टकराव रहता था। फिर भी आप सोचिए कि जो मंत्रिमंडल गठन हुआ नेहरू का, उसमें भीमराव अंबेडकर साहब को भी स्थान मिला, सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब को भी स्थान मिला, क्योंकि वो उस क्षेत्र में विशेषज्ञ थे। अब आप कहें देश एक हो जाता सरदार वल्लभ भाई पटेल के सिवाय, मतलब उनके अलावा कोई और कर सकता था? बिल्कुल नहीं कर सकता था। जिस तरह से उनने हैंडल, मतलब उन्होंने सभी को समझाया बुझाया, तो आप समझिए उसी का एक परिणाम है कि आज हम एक देश के रूप में अच्छे से रह रहे हैं।
कभी आप उनकी Biography भी पढ़ी है तो कहा जाता है ऐसा कि वो एक हाथ, हाथ में मिठाई लेके जाते थे, एक हाथ में डंडा, मतलब आपको पसंद है जो भी वही उस हिसाब से वो हैंडल कर लेते थे। इस प्रकार संसदीय सम-, संसदीय समितियां सदस्यों को एक मंच प्रदान कर उनकी सहायता करती हैं, जहां सदस्य विचार विमर्श के दौरान संबंधित क्षेत्रों के विशेषज्ञ और सरकारी अधिनियमों अधिकारियों के साथ मिलकर कार्य कर सकते हैं और संसदीय लोकतंत्र की बेहतरी के लिए संसदीय समितियों को दरकिनार करने के बजाय उन्हें मजबूत किए जाना चाहिए। इससे क्या होगा कि लोकतंत्र भी मजबूत होगा हमारा, और आप सोचिए रैंकिंग भी हमारी सुधरेगी। आप जो भी सभी एक तरह से जुड़े हुए हैं, फिर चाहे आपका शांति का सूचकांक हो, प्रेस मीडिया का जो सूचकांक आता है आपका, खुशहाली का सूचकांक हो, ये सभी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। आप समझिए जिस देश में, क्या पाकिस्तान या अफगानिस्तान में आप शांति की उम्मीद कर सकते हैं? क्या प्रे, मतलब मीडिया की स्वतंत्रता की बात कर सकते हैं, लोकतंत्र की बात कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। तो ये सभी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और सरकार कितना भी बहुमत मिल जाए, सरकार को विशेष तौर पर सभी के हितों को ध्यान में रखना चाहिए। इन्हें भी देख लीजिए आप लोग, ये पार्लियामेंट्री यानी कि संसदीय कमेटियां हैं, ठीक है, financial standing committee, ad hoc select committee और एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी, ठीक। इसीलिए बोलता हूँ दृष्टि को आप लोग Drishti IAS को फॉलो करते रहिए, क्योंकि जो भी वो आर्टिकल लिखता है बड़ा अच्छा आर्टिकल लिखता है। और बढ़िया आपका एक और अच्छा है कि आपका लिखित परीक्षा के पॉइंट व्यू को देखते हुए एक तरह से मुख्य परीक्षा को ध्यान में रखते हुए वो लिखता है कि पूरा आंसर के रूप में आपको दे देता है कि इस तरह से अगर आप आंसर भी लिखें तो आप आराम से क्वेश्चंस लिख सकते हैं और अच्छी स्कोर भी कर सकते हैं। अच्छा, ठीक है। तो मैं कहता हूँ कि किसानों की भले ही मतलब उनकी कई मांगें गलत हो सकती हैं, लेकिन एमएसपी कुछ मुद्दे ऐसे हैं कि उन्हें याद में रखना चाहिए, ध्यान में, ठीक है। क्योंकि अभी आप देखते होंगे कि एमएसपी आपके यहाँ का जो व्यापारी होता है, बिचौलिया होता है, जो एक सेठ होता है, वो किसी भी कीमत पर आपकी फसल खरीद लेता है। तो ऐसा कानून आना चाहिए कि इससे कम पर कोई नहीं खरीद सकता है, फिर चाहे फसल का कितना भी उत्पादन हो, कम हो या ज़्यादा हो। समझ रहे हैं आप लोग? और मैं तो कहता हूँ दंड का प्रावधान भी रखा जाना चाहिए, क्योंकि आपने देखा है लॉकडाउन के तार महामारी से अगर किसी ने उभारा है तो किसानों की बहुत बड़ी भूमिका रही है। उस देश के बारे में आप लोग अंदाज़ा लगाइए जहाँ खेती किसानी ना होती हो। और आपने देखा है कि लॉकडाउन के टाइम सभी परिवहन व्यवस्था ठप पड़ चुकी थी, तो उस समय उनकी ज़िंदगी क्या रही होगी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। घर में बैठिए, मैं नहीं कहता हूँ आपको विरोध करने का पूरा वो है, तो इतिहास भी पढ़ लीजिए, इस तरह के विरोध उस समय भी होते थे आपके, ठीक है।